So hello guys, Manu Vijayan back again with new video. Guys आज के वीडियो हम बात करने वाले हैं वीवो के वाई इक्यानवे आई डिवाइस के अंदर एक आईओएस का लॉन्चर आप कैसे अप्लाई कर सकते हो। भाई फिलहाल गाइस देख सकते हो हमारे जो फ़ोन में है इसका वॉलपेपर आईओएस का लगा हुआ है, जो आपको रेड रेड करके दिख रहा है, काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है देखने में गाइस। सो आप इसे अपने डिवाइस में लगा सकते हो और ये एक लुक दे सकते हो आईओएस जैसा। तो आपको हम दिखाएंगे कैसे इसका यूज़ करना है। और गाइस इसके लिए एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो या फिर ईजिली आप नीचे डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हो इसे। मैं प्ले स्टोर को ओपन करके दिखाता हूँ। ये वाला एप्लीकेशन है फ़ोन थर्टीन लॉन्चर, जो ओ एस फिफ्टीन का है, और यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, ईजिली डाउनलोड कर लेना। फिलहाल मैं इसको ओपन करने वाला हूँ, जस्ट ओपन पे क्लिक करूँगा। इसका यूज इंटरफेस काफ़ी ईजी है, कुछ परमिशन इसे देनी होगी, टर्म ऑफ कंडीशन है इसकी एक्सेप्ट करनी होगी। इसके बाद ये ईजिली अप्लाइड हो जाएगा हमारे डिवाइस के अंदर। सो अभी देख सकते हो ये सेटअप हो रहा है, कुछ एड्स वगैरह आ रही हैं, तो एड्स को हम करेंगे क्लोज यहाँ से। इसके बाद मैं आपको इसको अप्लाई करने का प्रोसीजर बताता हूँ कैसे इसका यूज़ करना है। तो फिलहाल हम एड्स को क्लोज कर लेते हैं। एड्स क्लोज हो चुकी हैं। अब यहाँ पर हमारे पास कुछ वॉलपेपर्स आ रहे हैं। अगर आप चाहें तो इस वॉलपेपर्स में इसमें से किसी भी वॉलपेपर को आप सेलेक्ट आउट कर सकते हो, अगर आप जो भी होम स्क्रीन पर देखना चाहते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल मैं इसको कर लेता हूँ, आप कर सकते हो, कोई भी कर सकते हो गाइज। फिलहाल मैं रेड वाला ही ज़्यादा बेटर लग रहा है, तो रेड वाले को हम चूज करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो you thirteen wallpaper है, तो हम इसको इस तरह से अनचेक कर देंगे तो ये जो है नहीं होगा, लेकिन हम चेक कर देंगे तो ये वॉलपेपर आ जाएगा ईजिली। तो अभी ये यहाँ पर हो रहा है कंप्लीट, और यहाँ पर हमें इसको अलाउ करना होगा pictures and video media recorders वगैरह को हम यहाँ से अलाउ कर देते हैं इन सभी चीज़ों को। इसके बाद यहाँ पर आ जाएंगे, नोटिफिकेशन एक्सेस को हमें इनेबल करना चाहते हैं या फिर नहीं। अगर स्किप कर देते हैं क्लिक तो ये नोटिफिकेशन मैनेज नहीं होगा। अगर ओके कर देते हैं तो ठीक है, हम इसको नोटिफिकेशन को भी मैनेज करेंगे। इसको हम थर्टीन को अलाउ कर देते हैं। इसके बाद फिर से हम इनेबल करेंगे इसको, और गाइज यहाँ पर स्टार्टिंग हो रहा है तो वेट कर लेते हैं थोड़ा सा और। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसका लुक कैसा दिख रहा है। तो कंप्लीटली हो चुका है। अभी गाइज यहाँ पर विजिट क्रिएट करने के लिए बोल रहा है, अगर आप चाहें तो क्रिएट कर सकते हैं, इस तरह से क्रिएट कर दीजिए, अब विजिट आ जाएगा। और यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर, सेट करना होगा डिफ़ॉल्ट, क्योंकि हमें कट नहीं करना इस लॉन्चर को, हमने डिफ़ॉल्ट कर दिया है। और यहाँ पर डिफ़ॉल्ट करने के बाद इसको हम कट कर देंगे, अब कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास ये लॉन्चर अप्लाई हो चुका है। और guys look that look that this, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, एकदम बिल्कुल आईओएस जैसा फील दे रहा है इसको यूज़ करने में। इसके कंट्रोल सेंटर्स की बात करें तो वो भी है, नोटिफिकेशन की बात करें वो भी है। कंट्रोल सेंटर यहाँ पर आ, आ रहा है जो आप देख सकते हो। परमिशन की रिक्वायर्ड भी मांग रहा है कंट्रोल सेंटर के लिए, हम इसको मॉडिफाई है तो इसको ऑन करेंगे। अभी गाइस ये कंट्रोल सेंटर मैनेज होगा मे बी शायद, हाँ जी। अब देखो ये मैनेज हो रहा है, वॉल्यूम अप डाउन बटन है, इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम यहाँ से ईजिली चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइज एक बार इसका ट्राई करना, एप्लीकेशन मुझे पर्सनली काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा और गाइज मैं इसको पर्सनली यूज़ भी करता हूँ अपने काफ़ी सारे डिवाइसों में। एक बार आप इसका ट्राई करो, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पार्ट में है। और अगर कुछ और सेटिंग्स वगैरह करना चाहते हो इसके बारे में तो फिलहाल ज़्यादा सेटिंग्स तो है नहीं, प्लस पे क्लिक करके विजिट्स वगैरह को ऐड और कर सकते हो। सो बस गाइज फिलहाल यही थी आज की वीडियो, होपफुली आप समझे होंगे कैसे यूज़ करना है। और गाइज इससे पहले आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर एक आपको ईजी टेस्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है, ईजिली आपसे क्लिक करेंगे तो यहाँ से कंट्रोल सेंटर को ओपन कर सकते हैं ईजिली, या फिर आप फ़ोन मैनेजमेंट को भी यहाँ से ईजिली चेकआउट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल इसको क्लिक करके और डिवाइस पे क्लिक करना है और यहाँ पर स्क्रीन शॉट कर सकते हो, पावर का ऑफ कर सकते हो, लॉक स्क्रीन कर सकते हो, वॉल्यूम अप डाउन बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। ये सारी चीज़ें यहाँ से हम ईजिली यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई है इजी टच के ऊपर, जिसमें एप्लीकेशन एक्स्ट्रा डाउनलोड करने पड़ते थे, लेकिन आप इसी एक एप्लीकेशन से काफ़ी सारी चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। सो बस गाइज, आई होप आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे अच्छे से। फिर भी कोई कंफ्यूजिंग हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।